Diodes as a rectifier. अब ये rectifier क्या होता है? हमारे घर में जो पावर सप्लाई आती है या फिर इस तरीके से मान लो हमारे पास कोई ट्रांसफार्मर है तो उससे हम जब वोल्टेज स्टेप डाउन करते हैं, स्टेप अप करते हैं, तो हमारे पास हमेशा यहाँ पर जो आउटपुट वोल्टेज होता है वो एक ऑल्टरनेटिंग करंट होता है। कुछ इस तरीके से हमारे पास वैल्यू होती है। ये देखो वोल्टेज है, समय के साथ वोल्टेज कभी पॉजिटिव है, कभी नेगेटिव है, कभी पॉजिटिव है, कभी नेगेटिव है। हमें इसको सिर्फ पॉजिटिव करना है, हम नहीं चाहते कि कुछ कभी भी वोल्टेज की वैल्यू नेगेटिव आए, तो उसे हम बोलते हैं rectification. तो हम Diode का यूज़ करके रेक्टिफाई कर सकते हैं हमारे इस करंट को या वोल्टेज को। तो किस तरीके से किया जाता है देखो, उसके लिए हम यहाँ पर इस तरीके से एक Diode लगा देंगे। अब Diode लगाने से क्या होगा, देखो यहाँ पर मान लो इसका पोटेंशियल हम जीरो अज्यूम कर लें या फिर हम इसे ग्राउंड कर दें, ग्राउंड करने की जरूरत नहीं थी, सिर्फ मान लें कि इस जगह का पोटेंशियल अगर जीरो है, तो क्योंकि यहाँ पर हमारे पास ऑल्टरनेटिंग करंट है तो इस ए पॉइंट का वोल्टेज जो होगा कभी वो पॉजिटिव होगा, कभी नेगेटिव होगा, कभी पॉजिटिव होगा, कभी नेगेटिव होगा, कभी पॉजिटिव होगा, कभी नेगेटिव होगा। अगर हमारे पास यहाँ पर Diode नहीं होता, हमें इस तरीके से डायरेक्टली कनेक्ट किया होता, तो यहाँ पर जो करंट का डायरेक्शन है वो कभी इस तरफ होता, कभी इस तरफ होता, कभी इस तरफ होता, कभी इस तरफ होता। लेकिन Diode क्या करता है, वो एक वन वे वॉल्व की तरह एक्ट करता है, तो वो हमेशा करंट को एक ही डायरेक्शन में फ्लो होने को देगा, वो दूसरे डायरेक्शन वाले करंट को फ्लो नहीं होने देगा, उसे मना कर देगा। तो उस केस में हमारे पास देखो कुछ इस तरीके का सिग्नल आता है। यहाँ पर ए पॉइंट पर वोल्टेज इस तरीके से फ्लक्चुएट कर रहा था, लेकिन उसके आगे हमारा Diode लगा हुआ है तो वहां पर इस तरीके से जो नेगेटिव वाली वैल्यूज हैं वो गायब हो जाएंगी। जब भी यहाँ पर वोल्टेज नेगेटिव होने की कोशिश करेगा तो ये इस तरीके से काम करेगा, यहाँ पर हमारा सर्किट इस तरीके से ओपन हो गया, तो वहां पर हमारे वोल्टेज की वैल्यू जीरो इस तरीके से आ जाएगी। तो अब हमारे पास वोल्टेज की नेगेटिव वैल्यूज नहीं आ रही है, ये वाली वैल्यूज नहीं आ रही है, और हम बोलेंगे कि हमने हमारे वोल्टेज को रेक्टिफाई कर दिया है एक Diode की मदद से। सिर्फ हमने यहाँ पर एक Diode का यूज किया था। अच्छा, और एक चीज़ देखो, यहाँ पर हमारे पास ये एक वेव थी, लेकिन इसके कंपैरिजन में हमारे पास यहाँ पे नीचे आधी वेव आई, आधी वेव का पार्ट तो गायब हो गया, डिलीट हो गया। अगेन यहाँ पर हमारे पास एक साइकिल थी, यहाँ पर फिर से हाफ साइकिल गायब है। तो हमारी पूरी की पूरी वेव जो इनपुट थी उसके बदले में हमें सिर्फ हाफ वेव मिल रही है, तो इसीलिए इसको बोला जाता है Half wave rectifier. इसमें सिर्फ एक Diode का यूज किया गया है, देखो यहाँ पे हमने सिर्फ एक Diode का यूज किया था, और यहाँ पर हमें पल्सेटिंग यूनिडायरेक्शनल आउटपुट मिल रहा है। पल्सेटिंग मतलब जैसे हमारी पल्स चलती है, आता है फिर जाता है, आता है जाता है, तो यहाँ पर पल्स की तरह ही हमारे पास पल्सेटिंग आउटपुट है, लेकिन ये यूनिडायरेक्शनल है, सिर्फ पॉजिटिव डायरेक्शन में। अभी इसकी वैल्यू कांस्टेंट नहीं है, हमें ऐसा नहीं है यहाँ पे कांस्टेंट वोल्टेज मिल गया, नहीं, ये बदल रहा है समय के साथ, कभी जीरो हो जाता है फिर बदलता है, लेकिन डायरेक्शन एक ही है। यहाँ पर करंट दूसरे डायरेक्शन में फ्लो नहीं हो सकता है, तो इसे हम बोलते हैं Half wave rectifier. अब हम एक दो Diode और लगा दें इसमें तो हम उसको फिर full wave rectifier भी बना सकते हैं, देखते हैं कैसे।
इस बार हमारे पास जो ट्रांसफार्मर है वो है एक centre tap transformer. Centre tap का मतलब, टैप मतलब जैसे मान लो हमने सेंटर में एक यहाँ पर इस तरीके से नल लगा दिया और यहाँ से अब हम पानी बहा सकते हैं। पानी की जगह इस बार हम एक्चुअली करंट बहा रहे होंगे। तो हमने सेंटर में एक टैपिंग कर दिया और देखो इसका सर्किट किस तरीके से काम करता है। सेंटर से आपने टैप किया और फिर उसका पोटेंशियल मान लो अगर इसका पोटेंशियल जीरो है तो साइकिल्स जब यहाँ पर एसी जो वोल्टेज आएगा वो अप एंड डाउन में आता है, तो कभी ये वाला वोल्टेज मान लो प्लस फाइव होगा, उस वक्त ये वाला वोल्टेज माइनस फाइव हो जाएगा। थोड़ी देर बाद हमारे पास ये वाला वोल्टेज माइनस फाइव होगा, ये वाला वोल्टेज प्लस फाइव हो जाएगा। इस तरीके से हमारे वोल्टेज की वैल्यू अलग अलग बदलती रहेगी, अप डाउन अप डाउन, इस तरीके से हमारा वोल्टेज फ्लक्चुएट करता है। लेकिन यहाँ पर हमने Diodes लगा दिए हैं कुछ इस तरीके से। तो देखो होता क्या है, हमारे पास ये हमारा लोड है या जहाँ पर हमें आउटपुट लेना है, जो भी हमें डिवाइस लगानी है उसको हमने यहाँ पर लगा दिया है। अगर हमने इस पॉइंट को ग्राउंड कर दिया है तो यहाँ पर भी हमारे वोल्टेज की वैल्यू हो जाती है ज़ीरो। फिर क्योंकि ये ट्रांसफार्मर है तो कभी मान लो यहाँ पर प्लस फाइव वोल्टेज हुआ, यहाँ पर माइनस फाइव वोल्टेज होगा। अब देखो यहाँ से करंट इस डायरेक्शन में फ्लो हो सकता है और इस तरीके से हमारा करंट फ्लो हो जाएगा, हमारा सर्किट कंप्लीट हो जाएगा। फिर थोड़ी देर बाद ये वाली वैल्यू माइनस फाइव वोल्ट हो जाएगी, ये वाली वैल्यू प्लस फाइव वोल्ट हो जाएगी, क्योंकि हमारा ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज यहाँ पर हमें मिल रहा है। उस केस में अब यहाँ से ऐसे करंट फ्लो नहीं होगा, अब ये वाला रिवर्स बायस हो गया, उस केस में हमारा यहाँ से ऐसे करंट फ्लो हो जाएगा। तो यहाँ पर वोल्टेज की वैल्यू बदलती रहेगी, कभी ऊपर प्लस है कभी नीचे प्लस है। तो कभी हमारा ये वाला Diode करंट को अलाउ करेगा, कभी हमारा ये वाला Diode करंट को अलाउ करेगा, लेकिन इन दोनों से ही करंट हमेशा इसी डायरेक्शन में जाएगा। तो आप देखोगे कि हमारा ये जो लोड है, जो भी डिवाइस हमने लगाई थी, उसमें सिर्फ एक ही डायरेक्शन में करंट फ्लो होने वाला है। अगर हम इन दोनों एंड को यहाँ पर डायरेक्ट ऐसे जोड़ देते तो कभी इसमें ऐसे करंट फ्लो होता, कभी इसमें ऐसे करंट फ्लो होता, करंट का डायरेक्शन बदलता रहता। लेकिन हमने दो Diode की मदद से इस बार हमने फिर से वोल्टेज को रेक्टिफाई कर दिया या करंट को भी रेक्टिफाई कर दिया। इसका ग्राफ भी देख सकते हो। पॉइंट ए पर देखो ये वाला तो वोल्टेज हमेशा जीरो है, तो पॉइंट ए पर जब वैल्यू पॉजिटिव होगी उस वक्त पॉइंट बी पर हमारे वोल्टेज की वैल्यू नेगेटिव होगी। फिर पॉइंट ए पर वोल्टेज जब नेगेटिव होगा तो पॉइंट बी पर वोल्टेज पॉजिटिव होगा। इस तरीके से हमारे अलग अलग वोल्टेज ऐसे आ रहे हैं। लेकिन हमारे कभी ये वाला Diode अलाउ करेगा, कभी ये वाला Diode अलाउ करेगा। और कौन सी वैल्यूज अलाउ होंगी? जो यहाँ पर पॉजिटिव वैल्यू होगी। जैसे इनिशियली ये वाला हमारा, अगर देखो ये D1 है Diode ए पर, तो अभी हमारा ये वाला ग्राफ यहाँ पर आ गया है। तो हम बोल सकते हैं कि ये वाली जो हाफ साइकिल है ये D1 के कारण है। फिर यहाँ पर ये रिवर्स बायस हो जाएगा, ये वाला फॉरवर्ड बायस हो जाएगा, फिर हमें ये वाला वोल्टेज मिल जाएगा और हम बोल सकते हैं ये D2 के कारण है, ये फिर D1 के कारण, ये D2 के कारण, जो हमारे अलग अलग D1 और D2 Diode है, कभी इसके कारण वोल्टेज आ जाएगा, कभी इसके कारण करंट फ्लो होगा, कभी इसके कारण, कभी इसके कारण, अलग अलग Diodes के कारण करंट फ्लो होता जाएगा। इसे बोला जाता है सेंटर टैप rectifier. इसमें हमारे पास ये सेंटर में टैप वाला इस तरीके से ट्रांसफार्मर का यूज़ होता है। इसमें हमें दो Diodes का यूज़ करना पड़ता है। पिछली बार हमने एक ही Diode का यूज़ किया था। अच्छा, और यहाँ पर भी हमें पल्सेटिंग करंट मिलता है और यूनिडायरेक्शनल आउटपुट मिलता है। यहाँ पे भी देखो वैल्यूज समय के साथ बदल रही है, कोई कांस्टेंट वैल्यू हमें नहीं मिली है, लेकिन जो भी है यहाँ पर डायरेक्शन ऐसे बदल नहीं रहा है, हमेशा एक ही डायरेक्शन में हमारे पास वैल्यूज आ रही है। और एक तरीके का हमारे पास rectifier हो सकता है, उसको भी देखते हैं। ये है हमारा full wave rectifier. Full wave rectifier में देखो हमारे पास चार Diode का यूज होता है, एक दो तीन चार। और यहाँ पर हमारे पास कोई सेंटर टैप ट्रांसफार्मर नहीं है, ये हमारा कोई रेगुलर ट्रांसफार्मर है जिसमें से सिर्फ दो तार इस तरीके से निकलते हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, कभी ये वाली साइड पॉजिटिव हो जाएगी, कभी ये, ये वाली साइड पॉजिटिव हो जाएगी। तो या तो अगर हम डायरेक्टली यहाँ पर इस तरीके से लोड लगा देते हैं ऐसे, है ना, तो या तो करंट कभी इधर जाता फिर कभी इधर जाता, तो लोड के अक्रॉस करंट कभी ऐसे फ्लो होता कभी ऐसे फ्लो होता, अलग अलग डायरेक्शन में फ्लक्चुएटिंग करंट हमारे पास फ्लो होता। लेकिन अब हमारे पास इस तरीके से full wave rectifier लगाने के कारण ऐसा नहीं होगा। मान लो अगर हमारी ये वाली साइड पॉजिटिव है, ये वाली साइड नेगेटिव है, तो यहाँ से करंट सिर्फ इस डायरेक्शन में ऐसे फ्लो हो जाएगा। देखो हमारा ये वाला Diode और ये वाला Diode फॉरवर्ड बायस है। फिर मान लो थोड़ी देर बाद ये वाली साइड पॉजिटिव हो गई, ये वाली साइड नेगेटिव हो गई, तो क्या होगा, तो भी करंट ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा। तो दोनों ही केस में आप देख सकते हो कि रेजिस्टेंस के अक्रॉस करंट हमेशा एक ही डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में, है ना। तो इसीलिए हमारे पास ये full wave rectifier हो जाता है और इसको bridge rectifier भी कहते हैं क्योंकि इसका सर्किट इस तरीके का है, व्हीट स्टोन ब्रिज क्या आपको याद है। और यहाँ पर भी हमें जो आप इनपुट वर्सेस आउटपुट देखोगे तो यहाँ पर भी हमें पल्सेटिंग यूनिडायरेक्शनल आउटपुट मिलता है, पल्सेस की तरह आ रहा है, एक ही डायरेक्शन में वैल्यू है। अगेन हमारे पास वोल्टेज कांस्टेंट नहीं है, वो ऊपर नीचे हो रहा है लेकिन एक ही डायरेक्शन में। और इस बार हमने चार Diodes का यूज़ किया है तो ये हमारा full wave rectifier हो जाता है। अच्छा, ये जो वोल्टेज इस तरीके से फ्लक्चुएट कर रहा है टाइम के साथ, ये वोल्टेज फ्लक्चुएट कर रहा है, हम नहीं चाहते कि इस तरीके से वोल्टेज फ्लक्चुएट करे, तो हम क्या करेंगे, उस केस में हमें एक कैपेसिटर ऐड करना पड़ता है जो कि इसको फिल्टर आउट कर देता है। या फिर हम बोल सकते हैं कि अगर ये हमारा ऑल्टरनेटिंग करंट था तो ये जो पल्सेटिंग करंट आया उसको भी फिल्टर कर देता है और यहाँ पर हमारे पास एक डीसी कंपोनेंट इस वोल्टेज से निकल के आ जाता है। कैसे, देखो हमने यहाँ पर रेजिस्टेंस के पैरेलल में एक कैपेसिटर लगा दिया। तो जब भी यहाँ पर आउटपुट में देखते हैं, जब हमारे पास वोल्टेज इस तरीके से बढ़ता है तो कैपेसिटर चार्ज हो जाता है और फिर वोल्टेज तो हमारा कम हो गया, लेकिन अब कैपेसिटर में इतना चार्ज था कि वो अपने आप से यहाँ से करंट इस तरीके से इसमें फ्लो करा देता है। तो धीरे धीरे कैपेसिटर डिस्चार्ज होता है, हमारा वोल्टेज फिर देखो ड्रॉप होता है। यहाँ पर इनिशियली ज़्यादा वोल्टेज था, फिर वोल्टेज ड्रॉप होता है, फिर वोल्टेज ड्रॉप होते होते कम होता है, लेकिन तब तक दूसरी वेव आ जाती है यहाँ पर, तो फिर से हमारा कैपेसिटर चार्ज हो जाता है। फिर थोड़ी देर में वो डिस्चार्ज होने लगेगा, डिस्चार्ज होने लगा, फिर चार्ज हो जाएगा। तो इस तरीके से देखते हैं अभी भी हमारे पास एकदम कांस्टेंट इस तरीके से वोल्टेज तो नहीं आया, लेकिन काफ़ी हद तक हमारे पास वोल्टेज स्टेबलाइज हो चुका है। तो हम इसको बोलेंगे कि हमारे कैपेसिटर का यूज़ करके हमने आउटपुट को फिल्टर कर दिया, और जितना ज़्यादा बड़ा हम कैपेसिटर लगाएंगे उतना बेटर होगा हमारे लिए, उसकी कैपेसिटी उतनी ज़्यादा हो जाएगी।
तो इस तरीके से कैपेसिटर का यूज़ करके हम हमारे full wave rectifier का ये जो आउटपुट आता है इतना ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहा था उसको थोड़ा स्टेबलाइज कर देते हैं। इस कॉन्सेप्ट का एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। If a full wave rectifier circuit is operating from 50 hertz mains, हमारे घर में जो 50 हर्ट्ज की सप्लाई आती है, the fundamental frequency in the ripple will be oh, तो देखो हमारे पास, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, हमारे पास इस तरीके से 50 हर्ट्ज की एक सप्लाई आ रही है, ठीक है, 50 हर्ट्ज यानी कि एक सेकंड में ऐसी हमारे पास 50 साइकिल हो जाएंगी, एक दो तीन, इस तरीके से एक सेकंड में अगर ये हमारा टाइम एक्सेस है तो 50 साइकिल होने वाली। लेकिन हमने इसको कर दिया है full wave rectifier लगा दिया यहाँ पे, है ना, full wave rectifier लगा दिया तो हमारे पास आउटपुट कैसा आ जाएगा, ऐसा आ जाएगा, यहाँ पर ये फिर ऐसा आ जाएगा, इसकी जगह फिर ऐसा आ जाएगा, फिर ऐसा आ जाएगा, सारे के सारे ये जो नीचे वाले नेगेटिव वैल्यूज थी वो पलट जाएंगी। हमने full wave rectifier यहाँ पे लगा करके उसको रेक्टिफाई कर दिया। अब इसमें फ्रीक्वेंसी कितनी हुई हमारी, देखो यहाँ पर तो फ्रीक्वेंसी, इसको हम एक वेव बोलते थे या फिर एक रिपीटेशन के लिए इतना टाइम लगता था, लेकिन यहाँ पर हमारे रिपीटेशन देखो हाफ टाइम में ही होने लग गए, है ना, काफ़ी जल्दी जल्दी अपने आप को वो रिपीट कर रही है। तो अगर एक सेकंड में यहाँ पर हमारे पास 50 एक जैसे रिपीटेशन थे वेव के, तो यहाँ पर एक सेकंड में हमारे पास 50 मल्टीप्लाइड बाई 2 हमारे पास रिपीटेशन हो जाएंगे, तो हमारी फ्रीक्वेंसी हो जाएगी 100 हर्ट्ज। रेक्टिफायर्स का और एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, उसको समझते हैं। मान लो हमारे पास ये एक हाफ वेव रेक्टिफाइड करंट इस तरीके से आता है, कुछ ऐसे रहेगा, फिर बाकी हाफ साइकिल वो जीरो रहेगा, फिर हाफ साइकिल तक कुछ इस तरीके से वैल्यू होगी, फिर जीरो रहेगा, फिर हाफ साइकिल तक इस तरीके से वैल्यू मिलेगी। तो अगर हम एक सिंगल साइकिल की बात करें तो एक साइकिल हमारी कितनी हो जाएगी, देखो यहाँ से यहाँ तक, इस एक्सिस पे इस बार हमने एक्स एक्सिस पे टाइम नहीं लिया है, हमने ओमेगा टी ले दिया है, तो ये हमारा एंगल बन जाता है जो फेज एंगल होता है। तो यहाँ से पाई तक मान लो हमारे पास वैल्यू थी, फिर पाई से टू पाई तक हमारे करंट की वैल्यू जीरो रहने वाली है। तो हमारे पास कुछ आई की मैक्सिमम वैल्यू है, करंट की कुछ मैक्सिमम वैल्यू है, लेकिन हम पता करना चाहते हैं कि हमारा एवरेज करंट कितना है। ये हमें मैक्सिमम करंट नहीं चाहिए, हमें एवरेज करंट चाहिए। तो एवरेज करंट किस तरीके से पता कर सकते हैं, देखो एवरेज करंट का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, total charge in one cycle, इस एक साइकिल में कितना चार्ज फ्लो हुआ है, divided by time of one cycle. बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। तो टोटल चार्ज के लिए आप क्या करोगे, इसको जो आई और ओमेगा टी का जो ये एरिया है ना, आप इसको ले लो, ये वाला एरिया हमें पता करना है, डिवाइडेड बाई हमारे पास नीचे यहाँ पर टू पाई आ जाएगा। ये हमारी साइनोसॉइडल वेव है, तो अगर आप इसे इंटीग्रेट करोगे तो इसका हमारा एरिया जो होता है उसकी वैल्यू आ जाती है आई मैक्स, आई मैक्स सिर्फ इतने वाले की, I max इसका एरिया है, फिर इसका एरिया भी आप इंटीग्रेट करोगे तो वो भी आ जाता है आई मैक्स, तो वो हो जाएगा total two I max divided by हमारे पास नीचे ये ओमेगा टी की वैल्यू कितनी आ रही है, डिवाइडेड बाई टू पाई। तो हमारे पास इस तरीके से डिवाइड करोगे तो आई एवरेज की वैल्यू आ जाती है I max divided by pi. अगर करंट की जगह ये वोल्टेज का ग्राफ होता तो यहाँ पर हमारी वैल्यूज आ जाती V average is equal to V max divided by pi. तो इन फॉर्मूले को आप याद कर सकते हो। कई बार हमसे एवरेज करंट की जगह आर एम एस करंट पूछा जाता है, तो उसमें आप इसका स्क्वायर करके इंटीग्रेट करके निकालोगे तो वो जो फॉर्मूला आता है उसको आप सीधे सीधे याद कर लो कि I R M S is equal to I maximum divided by two, I max divided by two. Full wave rectifier के केस में क्या होगा? Full wave rectifier के केस में इस बार देखो हमारे पास यहाँ से यहाँ तक, या तो आप, अ, यहाँ पर एक साइकिल हम इसे बोल देंगे, देखो ये हमारी वन साइकिल बन गई। अगेन इस बार हमारा एरिया कितना हो जाएगा, इस बार हमारा एरिया हो जाएगा टू टाइम्स आई मैक्स, अगर आप इंटीग्रेट करोगे साइनोसॉइडल वेव को तो, और डिवाइड कर देंगे हम इस बार पाई से, तो इस बार हमारे एवरेज करंट की वैल्यू हो जाती है two I max divided by pi. अगर ये वोल्टेज चल रहा है तो वी एवरेज की वैल्यू कितनी आ जाएगी, two V max divided by pi. और अगर आप आर एम एस वैल्यूज कैलकुलेट करोगे तो इस बार आर एम एस की वैल्यू अच्छी गलत लिखी हुई है, ये वैल्यू आती है अंडर रूट टू। आप इन फॉर्मूलों को, ये जो चार फॉर्मूला इनको याद कर सकते हो क्योंकि कई बार इनसे डायरेक्ट क्वेश्चंस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आ जाते हैं। जैसे कि the peak voltage in the output of a half wave diode rectifier fed with a sinusoidal signal without filter is 10 volt, the DC component of the output voltage is, ओहो हो, तो हमारे पास एक इस तरीके से, अ, हाफ वेव, कौन सा है, half wave diode rectifier है। तो हमारे पास कुछ इस तरीके से इनपुट वोल्टेज रहा होगा जिसकी मैक्सिमम वैल्यू की है 10 वोल्टेज, फिर उसको हमने Half Wave rectifier से लगा दिया है तो हमारे पास कुछ इस तरीके से आउटपुट आया होगा। देखो ऐसे हाफ साइकिल तक रहा होगा, फिर ज़ीरो रहा होगा, फिर हाफ साइकिल रहेगा और फिर ज़ीरो हो जाएगा। अब इसके आई एवरेज की, आई एवरेज की वैल्यू जो होती है वो हो जाती है I max divided by pi. हम सीधे सीधे फॉर्मूला लगा सकते हैं। वी एवरेज की जो वैल्यू हो जाती है वो हो जाती है V max divided by pi. तो हमारे केस में आंसर आ जाता है 10 वोल्टेज डिवाइडेड बाई पाई और आंसर है सी। डायरेक्टली आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। मेरे साथ physics लाइव पढ़ोगे तो आ जाओ बॉम्ब physics पे और फोड़ दो physics में। मेरी बहुत सारी लाइव क्लासेस होती हैं जो कि एब्सोल्युटली फ्री हैं और उनको एक्सेस करने के लिए आपको इस लिंक पे आना है। मेरी क्लासेस होती है Unacademy प्लेटफॉर्म पे, जो कि इंडिया का सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने के लिए। उसमें आप डेली लाइव क्लासेस अटेंड कर सकते हो, अपने डाउट्स पूछ सकते हो और वहाँ पे बहुत सारे कोर्सेज भी लॉन्च होते रहते हैं। तो आप प्लस या आइकॉनिक Subscription लेकर के अपने कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी के गेम को एक लेवल अप कर सकते हो, बाकी सबको हरा सकते हो।
और अपना फ्री प्लान आप अनलॉक कर सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना है, Unacademy Learning App अभी के अभी डाउनलोड करनी है, मेरा कोड यूज़ करना है vikrant, और अपने प्लस या आइकॉनिक Subscription को जब आप लोगे तब भी मेरा कोड vikrant यूज़ करो, उससे आपको मिलता है मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट। तो आ जाओ मेरे प्लस के कोर्स में, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और इन लिंक्स को भी जरूर चेक करना। live class में मिलते हैं Unacademy ऐप पर।